नमस्कार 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 दोस्तों, मैं Niklesh Jain Hindi ChessBase India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, एउरोपियन क्लब कप शतरंज का कल जो है तीसरा राउंड खेला गया और भारत के अर्जुन एरिगासी जो कि एल्कालोइड टीम से खेल रहे हैं, उनके सामने थे इंटरनेशनल मास्टर फिलिप हेरिंग, जिनका रेटिंग ऑलमोस्ट 2500 है, 2500 रेटिंग है उनकी। और ये मैच देखने के बाद आपको ये समझ में आएगा कि वाकई अर्जुन के लिए 2800 जो है वो धीरे धीरे एक सिर्फ एक नंबर है। अर्जुन का लेवल जो है वो लगातार बेहतर होता जा रहा है और किस तरह से वो खेल रहे हैं शतरंज, ज़बरदस्त है। तो चलिए आइए देखते हैं इस मुकाबले को। अर्जुन सफ़ेद मोहरों से खेल रहे थे, शुरुआत हुई डी फोर से, अपोनेंट ने खेला knight F six, bishop G five, Trampers की ओपनिंग खेलते हैं। मतलब एक ये है कि इनकी जो ओपनिंग की वैरायटी है अर्जुन की, वो दिन पे दिन ब्रॉड होती जा रही है, वो कुछ भी खेल पा रहे हैं और ये दिखा रहा है कि कितना कंट्रोल उनका अपने ऊपर, अपने ओपनिंग की समझ पे जो है वो आ चुका है। अब उन्होंने खेला डी फाइव, ई थ्री, यहाँ पर जी सिक्स, अर्जुन खेलते हैं नाइट डी टू, अपोनेंट खेलता है bishop G seven, C three. एक आप देख सकते हो यहाँ पे पिरामिड का स्ट्रक्चर जो है वो तैयार है। ओके, शॉर्ट कैसल, तो यहाँ पर एच थ्री किया इन्होंने, बिशप जी फोर को स्टॉप किया नाइट एफ थ्री के पहले, सी फाइव किया अपोनेंट ने सेंटर को चैलेंज किया, सब ठीक है, सब कॉमन चल रहा है। Knight F three, queen B six और अर्जुन यहाँ पर खेलते हैं क्वीन बी थ्री। मतलब ओपनिंग से ही वो एक्सचेंज करने के लिए तैयार हैं पच्चीस सौ रेटिंग के खिलाड़ी के खिलाफ, और उनकी समझ इतनी विकसित है कि उनको पता है कि अगर वो यहाँ पर एक्सचेंज होता है क्वीन तो भी उनको एंडगेम में खेलने में कोई समस्या नहीं, इतना कॉन्फिडेंस है कि वो आउटप्लेट करेंगे अपोनेंट को। ओके, सो यहाँ पर knight C six, bishop E two, knight जाता है पीछे डी सेवन पर, और आइडिया डेफिनेटली उनका जो है वो किंग साइड को एक्सपेंड करने का है, कभी ना कभी हो सकता है एफ सिक्स ई फाइव भी जो है वो किसी मोमेंट पे यहाँ पर आए। अर्जुन भी यहाँ पर कैसल कर लेते हैं और अब उनके अपोनेंट जो है फिलिप जो है वो एफ थ्री मार दे, सॉरी बी थ्री पे क्वीन एक्सचेंज कर लेते हैं। ओके, ए बी थ्री। अब इसके बाद कहानी शुरू होती है। अब उन्होंने यहाँ पे खेला ई फाइव जैसा कि उनका उद्देश्य था, और देखने में ऐसा लगता है कि बढ़िया ब्लैक के लिए सब कुछ जो है वो ठीक हो गया, इक्वलाइज हो गया, क्वीन भी एक्सचेंज हो चुका है। अर्जुन यहाँ पर डी इंटू ई फाइव मार देते हैं, और जो मेरी सलाह थी यहाँ पर, अगर उनके अपोनेंट ऐसा खेलते हैं knight into E five, knight into E five, और यहाँ पर इवन आप यहाँ पे आप चाहो तो बिशप इंटू ई फाइव भी जो है यहाँ पर आप ज़रूरत पड़ने पे मार सकते हैं। तो ये एक आइडिया हो सकता था इस तरीके से जो अगर वो खेलते तो डेफिनेटली यहाँ पर अर्जुन के पास एफ फोर है, F four, bishop G seven, E four, but ये स्थिति ठीक है, संभाली जा सकती। इसके बाद क्या हुआ, उन्होंने यहाँ पे क्या किया, उन्होंने किया यहाँ पर अर्जुन ने मारा डी फाइव, इन्होंने खेला एच सिक्स, अर्जुन ने खेल दिया बिशप एफ फोर। अभी भी ये वाला वेरिएशन एक इंटरेस्टिंग है कि आप मार दीजिए ई फाइव पर एक्सचेंज कीजिए। हालांकि इस बार जब आप एक्सचेंज करेंगे तो बिशप का लोकेशन जो आ रहा है ये कुछ ऐसा पोजीशन आएगा जो कि अच्छा है थोड़ा सा ब्लैक के लिए, डबल बिशप डबल बिशप दोनों के पास, लेकिन स्लाइट एडवांटेज वाइट को।
उनका अपोनेंट ने किया Filip ने जी फाइव, तो अर्जुन ने यहाँ पे ब्रिलियंट मूव खेला एक ई सिक्स। अब ये भले ही कंप्यूटर बोले कि उतना अच्छा नहीं, लेकिन ह्यूमन प्रोस्पेक्टिव से जो है ये बहुत ही एक इंटरेस्टिंग मूव अर्जुन लेकर के आते हैं बोर्ड पर। अपोनेंट ने यहाँ पर एफ इंटू ई सिक्स मारा, क्योंकि अगर वो जी एफ फोर मारने जाएंगे तो ये जो पोजीशन आ रहा है आप देखिए इसमें कि सेवन पॉन्स हैं यहाँ पर वाइट के पास और ब्लैक के पास छः पॉन है, तो ब्लैक ऑलरेडी एक पॉन डाउन हो चुका है इस पोजीशन में। तो उन्होंने मारा F into E six. Arjun यहाँ पर खेलते हैं बिशप डी सिक्स, रुक पर अटैक, सी फाइव के पॉन पर अटैक, और अब ये नाइट जाम है जब तक ये आप हटा नहीं सकते। तो और नेक्स्ट मूव आता है बिशप बी फाइव, मतलब आप बी सिक्स करके सपोर्ट भी नहीं लगा सकते क्योंकि नाइट हैंगिंग हो जाएगा। और अब ये नाइट भी जाम है, ये नाइट भी जाम है। तो इन्होंने किया ए सिक्स यहाँ पर Filip ने। तो ये मूवमेंट है जहाँ पर अर्जुन मतलब back to back tempo gain करते जा रहे हैं और अपोनेंट जो है वो ज़्यादा कुछ कर नहीं पा रहा। अगला मूव आता है ई फोर। क्यों? क्योंकि आप बिशप वैसे भी नहीं मार सकते क्योंकि आपका रुक हैंगिंग है। तो ये जो पीसेस का, का क्रैम्पिंग था इसको इतना बेहतरीन तरीके से पकड़ा अर्जुन ने, कोई भी पीस हिल ही नहीं रहा है, सबके साथ ही प्रॉब्लम लगा हुआ है कि ये हटेगा तो वो मर जाएगा, वो हटेगा तो ये मर जाएगा। बहुत ही एक क्रैम्पिंग पोजीशन आएगी। और ये बिशप यहाँ पे बैठा है भाई, चिल कर रहा है अपना अकेला, कोई काम ही नहीं है अपने पास करने के लिए, ऐसी स्थिति है। तो रुक ए सेवन खेला यहाँ पर। अच्छा, आप यहाँ पे सोच सकते हो कि why not bishop F eight जैसी चाल, बट यहाँ पे इतना ज़बरदस्त पोजीशन है ना ये कि बिशप सी सेवन चले जाएंगे, आपको रुक हटना पड़ेगा, then and then even bishop H two पीछे जाके बैठ जाएगा। बट वाइट के पास बहुत कंट्रोल है यहाँ पे पोजीशन में। तो इन्होंने खेला रुक के सेवन यहाँ पर Filip ने, तो अर्जुन ने फाइनली सी सिक्स पे मारा B C six, and then उन्होंने खेला रुक ई वन। अब आइडिया कि अगर आप मारते हैं पॉन से पॉन तो नाइट ऊपर आ रहा है, तो इन्होंने खेला रुक बी सेवन Filip ने। सो फाइनली एक्चुअली उनको लग रहा था करें क्या इस पोजीशन पे, तो ए फाइव भी खेल सकते थे, बट उन्होंने बोला पॉन सेक्रीफाइस देते हैं और थोड़ा सा पोजीशन को ओपन अप करने की कोशिश की, बट रुक इंटू ए सिक्स आता है तो ये पॉन यहाँ पे गया। Then उन्होंने खेला नाइट बी एट। तो जो उन्होंने रास्ता चुना एक्चुअली मैं खुद को सांस लेने का, उस चक्कर में यहाँ पर ये पोजीशन आती है जहाँ पर आप देखिए कि सेवन पॉन्स हैं यहाँ पर वाइट के पास और ब्लैक के पास सिर्फ पाँच पॉइंट है, दो पॉइंट डाउन थे। हाँ, उनके पास दो बिशप जरूर थे, लेकिन उनका इफेक्ट जो है वो ज़्यादा हुआ नहीं। थोड़ी देर बाद आप देखें उन्होंने खेला बिशप एफ एट, तो now D five पर एक्सचेंज किया, रुक को ए फाइव पे ले आए, यहाँ पर बिशप डी सेवन दिया, सो now रुक जी सिक्स चेक। ये बहुत अच्छा था किंग एच सेवन, ये भी कैलकुलेट करना बहुत इंपॉर्टेंट है कि रुक यहाँ जा सकता है और उसके बाद नाइट ई फाइव आ रहा है। और उसके बाद आपके पास इस तरह की कोई चाल है नहीं बिशप एफ फाइव वगैरह जैसे या बिशप डी एट वगैरह, क्योंकि रुक जो है वो आ रहा है ए सेवन पे। तो उन्होंने पहले रुक बी सेवन सेवन्थ रैंक को डिफेंड किया, रुक बी सेवन खेला, तो now रुक ए सिक्स हट गए यहाँ पर अर्जुन। उन्होंने बिशप को बचाया क्योंकि एक्सचेंज होने में तो सिंपल ही लॉस है। तो now रुक ए सेवन और फाइनली ये भी यहाँ पर रुक आ गया ए फाइव, उन्होंने खेला रुक बी एट तो रुक ए फाइव।
यहाँ पर खेला बिशप डी सिक्स, तो नाइट जी फोर, अभी नाइट एफ सिक्स का थ्रेट है, तो बिशप डी ई सेवन से डिफेंड किया। सो now रुक ए सिक्स, अभी रुक इंटू एच सिक्स का थ्रेट है, तो उन्होंने किया यहाँ पर H five, so now knight E three, अब नाइट एफ फाइव आ रहा है। तो खैर इन्होंने खेला यहाँ पर bishop F seven, so knight F five, bishop गया F eight, so knight F three, अब नाइट इंटू जी फाइव नहीं रुक रहा है, नाइट जी फाइव वैसे भी आ रहा है। uh, इन्होंने रुक ए सेवन खेला, बट अगर मान लीजिए कि वो यहाँ पर और भी कुछ करने की कोशिश करते हैं, जैसे इस पोजीशन में मान लीजिए कि आप सोचे चलिए मैं जी फोर खेल देता हूँ, तो इवन एच जी फोर यहाँ पर, और अगर आप मारते हैं एच जी फोर तो नाइट ई फाइव भी बहुत डेंजरस आ रहा है ये बिशप्स के लिए। एक्सचेंज मतलब सब कुछ एक्सचेंज करने से बचाना थोड़ा मुश्किल है, और, और आपको ये बिशप भी हैंगिंग है, तो फॉर एग्जांपल आप बोले चलो मैं किंग जी एट हट जाता हूँ, तो then rook B seven, rook B seven and knight G four, तो वो इतना पॉन लॉस हो रहा है ना। और ये आप सोचो कि चलो मैं बी थ्री मार लेता हूँ, तो नाइट एफ सिक्स से यहाँ पर चेकमेट के थ्रेट जो है वो आने लग जाएंगे। तो खैर राजा इतना ओपन अप हो गया था कि नाइट नाइट और रुक ने मिलके इतना वहाँ पे अटैक कर लिया कि राजा को बचाना बहुत मुश्किल हो रहा था, और पॉन लगातार मर रहे थे यहाँ पे। तो खैर मैच में ये हुआ, फाइनली नाइट जी फाइव आता है, अपोनेंट ने यहाँ पे रिज़ाइन कर दिया, क्योंकि आप क्या करोगे, किंग जी एट पीछे जाते हो भी हो तो ये रुक आपका जा रहा है सीधा सीधा, सॉरी ये रुक तो एक्सचेंज हो गया। और अब ये पोजीशन है, देखिए आपके पास तीन पॉन है यहाँ पर, फिलहाल तो आपका एफ सेवन का यहाँ पे बिशप मर रहा है, तो आपको उसको हटाना पड़ेगा, and then maybe G four, और पोजीशन पूरी तरह से कंट्रोल में है। और बार बार मैं बोल रहा हूँ कि रुक जो है वो नीचे नहीं आ सकता है, क्योंकि रुक के एट के बाद अभी ये पीस बचाना भी दिक्कत का काम हो जाएगा। तो एनीवे anyway, तो बढ़िया मैच था। और अगर मैं पीछे जाऊं यहाँ पर जो, तो आप देखिए किस तरह से अर्जुन ने डोमिनेट किया है। तो अर्जुन ने यहीं से शायद जज कर लिया था जब वो नाइट पीछे हटे, ये उतना सही है नहीं, बट बेसिकली ई फाइव के बाद अपोनेंट ने थोड़ा सा मौका दिया, और उसके बाद ये जी फाइव, फिर ई सिक्स मिलता है, फिर बिशप, फिर दूसरा बिशप, फिर ई फोर आता है टाइम से, एंड then ये एक्सचेंज, एंड उसके बाद अपोनेंट को मजबूरी में अपने प्यादे देने पड़े, क्योंकि पोजीशन पूरा क्रैम्प हो रहा था, ज़्यादा कुछ चाल चलने के लिए आपके पास थी नहीं। तो बढ़िया जीत यहाँ पर अर्जुन की, और इस जीत के साथ अर्जुन जो है आप पहुँच गए हैं सत्ताईस सौ अंठानवे के आसपास, और अब उनको ज़्यादा रेटिंग नहीं चाहिए। तो एग्जैक्टली मैं बता देता हूँ सत्ताईस सौ अंठानवे दशमलव तीन सौ, वन पॉइंट सेवन चाहिए। अगला मैच किसी से भी पड़ेगा, मेरे ख्याल से जीतेंगे तो आज भी अर्जुन अट्ठाईस सौ पार कर सकते हैं। हाँ वैसे मैं आपको ये बता दूं, बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि इन लोग कम रेटेड के रेटिंग के प्लेयर से क्यों खेल रहे हैं। तो भाई ये जब भी कोई टीम चैंपियनशिप होती है, आपने ओलंपियाड में भी देखा, शुरुआती राउंड में आपको आप पहले बोर्ड पर खेल रहे हो अपनी टीम से, अब अब वहाँ पे कुछ वीक टीमें भी खेलती हैं जिनके बोर्ड उतने स्ट्रांग नहीं होते पहले बोर्ड पे, तो सामने वाले के पहले बोर्ड पे जो भी होगा आप उसको उससे खेलना पड़ेगा। और ओपन टूर्नामेंट खेलने में गट्स चाहिए, इतनी हायर रेटिंग के बाद एक ड्रॉ भी उनका बहुत सारा रेटिंग का नुकसान कर सकता है। तो यहाँ पे बहुत गट्स चाहिए।
मतलब next level I I think ये आसान नहीं है बिल्कुल भी खेलना इस तरह से इस लेवल पर आकर के। तो आ, कमाल की जीत यहाँ पर अर्जुन एरिगैसी की और लेट्स सी देखते हैं कि आगे ये कहाँ तक जाते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए ChessBase India. ChessBase India के लिए मैं niklesh jain, जय हिंद दोस्तों।